2024 लोकसभा चुनाव से पहले केसीआर ने भी दिल्ली में दस्तक दे दी है। तेलंगाना राष्ट्र समिति, जिसका नाम बदलकर भारत राष्ट्र समिति करने की इजाजत कुछ दिन पहले ही यहां पर चुनाव आयोग ने दी थी और पार्टी के संस्थापक और तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने दिल्ली में यहां पर बुधवार की आपको बता दें कि यहां पर बीआरएस के ऑफिस का शुभारंभ कर दिया है। इस मौके पर उत्तर प्रदेश के पूर्व सीएम अखिलेश यादव और साथ ही आपको बता दें कि कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री एच डी कुमार स्वामी भी पहुंचे थे और इस मौके पर एक खास पूजा का भी आयोजन किया गया। विशेष पूजा दिल्ली में दफ्तर के बाद राजनीतिक गलियारों में भी चर्चा शुरू हो गई है। पीएम मोदी बनाम कौन, यहां पर ये जो है एक और नाम, यानी कि पीएम मोदी बनाम कौन, मैं एक और नाम। हालांकि यहां पर केसीआर के नाम की चर्चा काफी दिनों से है और अब तक देखिए 24 घंटे के भीतर ही 2024 चुनाव को लेकर दो बड़ी बातें सामने आई हैं। एक और जहां नीतीश कुमार ने कहा है कि वो पीएम पद के उम्मीदवार नहीं है, तो वहीं केसीआर की दिल्ली में दस्तक है। हालांकि नीतीश कुमार के इस बयान का कतई कोई मतलब नहीं है, वो इस दौड़ में नहीं है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने मंगलवार बिहार और साथ ही देश की सियासत के लिहाज से एक साथ दो बड़े बयान दिए। नीतीश कुमार ने यहां पर कहा है कि बिहार के अगले चुनाव यानी कि 2025 में महागठबंधन को तेजस्वी यादव लीड करेंगे। इसकी चर्चा काफी दिनों से बिहार में भी यहां पर हो रही है और इसी के साथ बताया जा रहा है कि उन्होंने यहां पर कहा है ना तो वह पीएम पद की रेस में है और ना सीएम की रेस में। नीतीश कुमार ने कहा है कि उनका मकसद बीजेपी को हराना है। नीतीश कुमार के इस बयान पर कई लोगों को हैरानी भी हो रही है और वहीं ये भी कहा जा रहा है कि इसका कतई मतलब नहीं है कि यहाँ पर पीएम मोदी के खिलाफ 2024 में विपक्ष की अगुवाही करने को वो तैयार नहीं है। ये सब आगे की सियासत है और उस पर ही निर्भर करेगा। वहीं एक मुकाबले में आज आपको बता दें कि यहाँ पर साउथ की ओर से भी एंट्री हो रही है और दिल्ली में यहाँ पर पार्टी कार्यालय का उद्घाटन करने के साथ ही बीआरएस केसीआर के नेतृत्व में यहाँ पर राष्ट्रीय स्तर पर अपने सफर की शुरुआत कर रही है और वो देश भर में अपनी मौजूदगी बढ़ाएगी। 2024 में पीएम मोदी के खिलाफ कौन, बंगाल, बिहार, दिल्ली के बाद साउथ में भी अब एक नाम जुड़ गया है। हालांकि अब तक जो नाम यहां पर सामने आए हैं उस पर कांग्रेस की ओर से कुछ भी खुलकर नहीं कहा गया है, लेकिन केसीआर को कांग्रेस निशाने पर ले रही है। 2024 से पहले विपक्ष की ओर से कोई भी क्या एक राय बना पाएगा या बन पाती है या 2019 जैसी बात होगी, ये चुनाव करीब आते ही पता चल जाएगा।
दिल्ली में बीआरएस का आधिकारिक लॉन्च याग्म के साथ हुआ है और विशेष पूजा के लिए दक्षिण के यहाँ पर कई पुजारी दिल्ली में मौजूद थे। मंगलवार से यहाँ पर पूजा शुरू हुई थी। जाने माने वास्तु सलाहकार और केसीआर के सहयोगी ने बताया कि यहाँ पर किसी खास मिशन की शुरुआत से पहले इस यज्ञ को यहाँ पर खास महत्व दिया जा रहा है। केसीआर राष्ट्रीय राजनीति की ओर से भी यहाँ पर आगे बढ़ रहे हैं और इस बात को ध्यान में रखते हुए ये पूजा की गई है। 2019 में अपने मंत्रिमंडल के विस्तार के पहले भी हैदराबाद में पाँच दिनों का चंडी यज्ञ करवाया था और केसीआर शुभ मुहूर्त का भी खास ध्यान रखते हैं। आपको हमारी आज के स्टोरी कैसी लगी, आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।